उत्तर प्रदेश के सैफई में लखनऊ आगरा एक्सप्रेसवे पर देर रात हुए भीषण सड़क हादसे में चार लोगों की मौत हो गई। बस डंपर से टकरा गई। हादसे में 40 से ज्यादा यात्री घायल हो गए। यह बस यूपी के गोरखपुर से राजस्थान के अजमेर जा रही थी। घायलों को सैफई के पीजीआई अस्पताल में भर्ती कराया गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज शाम अयोध्या पहुंचेंगे। इसके बाद करीब पाँच बजे वह रामजन्मभूमि परिसर पहुंचेंगे। यहां रामलला के दर्शन पूजन करेंगे। साथ ही रामलला के दरबार में दीप भी प्रज्वलित करेंगे। पांच बजकर चालीस मिनट पर यहां से प्रधानमंत्री रामकथा पार्क पहुंचकर भगवान राम के राज्याभिषेक कार्यक्रम में शामिल होंगे। इसके बाद नयाघाट पहुंच सरयू आरती में शामिल होंगे। शाम को साढ़े छह बजे राम की पैड़ी पर आयोजित दीपोत्सव में उपस्थित होंगे। यहां उनका करीब 40 मिनट ठहरने का कार्यक्रम है। प्रधानमंत्री की उपस्थिति में दीपोत्सव के दौरान आतिशबाजी की जाएगी। वह करीब 15 मिनट तक आतिशबाजी का भी अवलोकन करेंगे। भारतीय मौसम विभाग ने अगले कुछ दिन कई राज्यों में अलर्ट जारी किया गया है। यह अलर्ट पश्चिम बंगाल, ओडिशा समेत कई राज्यों के लिए जारी किया गया है। पश्चिम बंगाल में चक्रवात सितरंग को लेकर पश्चिम बंगाल व ओडिशा में अगले सप्ताह की शुरुआत से भारी बारिश होने का अनुमान है। चक्रवात के बांग्लादेश की ओर बढ़ने का भी अनुमान है। भारतीय मूल के ब्रिटिश सांसद और पूर्व वित्त मंत्री ऋषि सुनक ने ब्रिटेन के प्रधानमंत्री पद की दौड़ में शामिल होने के लिए न्यूनतम नामांकन की सीमा को पार कर लिया है। उन्हें कंजर्वेटिव पार्टी और ब्रिटिश प्रधानमंत्री पद के लिए सौ से अधिक नामांकन हासिल हो गए हैं। देश की पूर्व प्रधानमंत्री लिज ट्रस के इस्तीफे के बाद पद पर दावा करने वालों में ऋषि सुनक पहले हैं, जिन्होंने सौ सांसदों का समर्थन प्राप्त किया है। भारत ने सबसे भारी rocket L V M three M two one Webb India one का मिशन सफलतापूर्वक पूरा हो गया है। इसरो ने इस रॉकेट से 36 ब्रिटिश सैटेलाइट को अंतरिक्ष में लॉन्च कर इतिहास रच दिया है और सभी 36 उपग्रहों को इच्छित कक्षाओं में स्थापित कर दिया गया है। शी जिनपिंग को एक बार फिर चीन के राष्ट्रपति पद की कमान सौंप दी गई है। कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना की बैठक में शी जिनपिंग को राष्ट्रपति चुना गया है। इसके बाद शी जिनपिंग ने बड़ा फेरबदल करते हुए चीन के तत्कालीन प्रधानमंत्री ली केकियांग और तीन अन्य वरिष्ठ नेताओं को बाहर का रास्ता दिखाया है। साथ ही उन्होंने अपनी पोलित ब्यूरो की स्टैंडिंग कमेटी में Li Qiang, Zhao Leji, Wang Huning, Cai Qi, Li Xi और डिंग शुशियांग को शामिल किया है। विधानसभा चुनाव में करारी हार और फिर लोकसभा सीटों के उपचुनाव के बाद बसपा संगठन में किए गए फेरबदल में एक बार फिर बदलाव किया गया है। बसपा प्रमुख मायावती ने अब नगरीय निकाय चुनाव के मद्देनजर पार्टी संगठन में पुनर्गठन कर वरिष्ठ पदाधिकारियों को नए सिरे से जिम्मेदारी सौंपी है। कन्नड़ सुपरस्टार ऋषभ शेट्टी द्वारा निर्देशित और अभिनीत लोक कथाओं पर आधारित फिल्म कांतारा हर गुजरते दिन के साथ बॉक्स ऑफिस पर रिकॉर्ड तोड़ रही है। प्रशांत नील और यश स्टारर दो ब्लॉकबस्टर केजीएफ सीरीज फिल्मों के बाद यह फिल्म हाल ही में तीसरी सबसे ज्यादा कमाई करने वाली कन्नड़ फिल्म बन गई है।